दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा 10 के NCERT के विज्ञान की किताब से अध्याय 1 रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न किताब के आखिरी में जो प्रश्न उत्तर दिया गया है, प्रश्न दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 6 है, उसको हम करने जा रहे हैं। निम्न रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। तो रासायनिक समीकरण ए, बी, सी और डी, चार रासायनिक समीकरण दिए गए हैं। इन चारों रासायनिक समीकरणों को हम पहले संतुलित करेंगे। पहला ए है, दूसरा बी है, तीसरा हम आगे और चौथा और आगे करेंगे। तो पहला समीकरण हमारा क्या है, नाइट्रिक अम्ल, एच एन ओ थ्री, इसे कहलाता है नाइट्रिक अम्ल। और दूसरा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा तत्व है कैल्शियम। ये दोनों आपस में मिल करके कैल्शियम नाइट्रेट बनाता है और जल बनाता है। ये हमारा जल है। तो इन यौगिकों के नाम से हमको यहाँ ज़्यादा मतलब नहीं है, हमको यहाँ हमारा प्रश्न कह रहा है संतुलित करना है। यहाँ हमारा प्रश्न क्या कह रहा है, इन समीकरण को संतुलित करना। दूसरा समीकरण है सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर। अगला है, ये दोनों आपस में क्रिया करके सोडियम सल्फेट और जल बनाता है। तो ये दो समीकरण है, इन दो समीकरण को पहले संतुलित करेंगे, उसके बाद हम अगले थोड़े देर बाद अगले दो समीकरण को संतुलित करेंगे। तो किसी भी समीकरण को संतुलित करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, परमाणुओं की संख्या को समझते हैं। सबसे पहले हम ऑक्सीजन परमाणु को लेफ्ट साइड में, लेफ्ट हैंड साइड इसे कहते हैं, और ये the right hand side, right hand side. सबसे पहले ऑक्सीजन परमाणु को हम दोनों पक्ष में बैलेंस करेंगे। तो इधर ऑक्सीजन परमाणु की संख्या क्या है, 5 है, इधर क्या है, 7 है। तो इससे पहले हम कुछ चीज़ें और देखेंगे। यहाँ हमारा नाइट्रोजन क्या है, 2 है, यहाँ नाइट्रोजन 1 है। तो नाइट्रोजन को भी यदि हम सही कर लें तो हो सकता है हमारा ऑक्सीजन परमाणु सही हो जाए, यदि हम यहाँ 2 से गुणा कर दें, क्योंकि ये नाइट्रिक ऑक्साइड है, H N O three, N O three nitrate मूलक है, इसका जो है संयोजकता 1 होता है। तो ये नाइट्रो नाइट्रेट है, तो यहाँ नाइट्रेट 2 परमाणु है, तो इसलिए यहाँ 2 नाइट्रोजन भी 2 है, इसलिए यहाँ 2 हमको गुणा करना पड़ेगा। इसलिए हम पहले गुणा करके चेक कर लेते हैं कि देखते हैं क्या होता है। तो 2 से हमने यहाँ गुणा कर दिया, तब हमारा क्या हो गया ऑक्सीजन की संख्या। अब हमारी ऑक्सीजन की संख्या क्या हो गई, तीन ये तीन दूनी छः और दो आठ, इधर क्या हो गया, 8 हो गया। अब यहाँ कितना हमारा हो गया, यहाँ तो हमारा 7 ही, ऑक्सीजन परमाणु की संख्या कितनी है, 7 है। इधर कितनी है, तीन दूनी छः एक सात, ये 7 है। यदि यहाँ 2 से गुणा हो जाए, यदि यहाँ 2 से हम गुणा कर देते हैं तो क्या होता है? तीन दूनी छः और ये दो आठ। इधर ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या क्या हो जाती है? बराबर हो जाती है। अब हम देखते हैं कि ऑक्सीजन की संख्या तो, ऑक्सीजन परमाणु की संख्या तो बराबर हो गई, क्या और भी तत्वों के परमाणु की संख्या बराबर है? अब हम एक एक करके चेक करते हैं। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का यहाँ दो परमाणु है, यहाँ भी नाइट्रोजन का दो परमाणु है, तो ये नाइट्रोजन भी सही है, नाइट्रोजन भी हमारा परमाणु सही है। अगला हम चेक करेंगे, यहाँ कैल्शियम, कैल्शियम का एक परमाणु है, यहाँ भी कैल्शियम का एक परमाणु, ये भी हमारा सही है। अगला तत्व चेक करेंगे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन यहाँ दो है, दो इस साइड, दो ये और दो ये, दो ये, चार, चार ये है हाइड्रोजन परमाणु, और ये चार इधर भी हो गया, दो से गुणा कर दिए हम, चार ये भी है, तो ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये भी सही है। ऑक्सीजन हमने पहले से चेक कर लिया, ऑक्सीजन भी सही है, कैल्शियम भी सही है। तो इस तरह से हमने चेक कर लिया कि ये समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। इस तरह से हमारा समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। इस तरह से हम संतुलित करेंगे, इस तरह से हमारा समीकरण ये संतुलित हो गया। अब हम अगला करेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड सल्फ्यूरिक अम्ल आपस में क्रिया करके सोडियम सल्फेट और जल बनाते हैं। अब इसको बैलेंस करना है, संतुलित करना है, तो इसमें क्या ऑक्सीजन परमाणु इसमें भी सबसे ज़्यादा है, चार ये एक पाँच, पाँच इधर ऑक्सीजन परमाणु है लेफ्ट साइड में, पर पाँच ऑक्सीजन परमाणु है और चार एक पाँच इधर भी पाँच ऑक्सीजन परमाणु, ऑक्सीजन परमाणु की संख्या यहाँ बराबर दिख रही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। सोडियम परमाणु अब देखेंगे, सोडियम परमाणु कितना है, यहाँ एक है, यहाँ दो है। यदि हम यहाँ दो से गुणा कर दें तो सोडियम की भी संख्या, ऑक्सीजन हमारा क्या है, बराबर है, ऑक्सीजन पहले ही बराबर, पहले नंबर पे ऑक्सीजन बराबर हो गया, दूसरे नंबर पे हमने चेक किया है सोडियम भी, सोडियम की भी संख्या बराबर हो गई। अब हम क्या करेंगे, हाइड्रोजन चेक करेंगे, हाइड्रोजन को चेक करेंगे, हाइड्रोजन की संख्या यहाँ दो और ये दो चार, हाइड्रोजन की संख्या चार है, यहाँ दो है, तो ये दो से गुणा कर दें तो हमारा क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। हाइड्रोजन की संख्या क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। लेकिन ऑक्सीजन की संख्या क्या हो जाएगी, हमारा यहाँ पाँच था, ऑक्सीजन की संख्या क्या हो जाएगा, फर्क पड़ जाएगा। ऑक्सीजन यहाँ क्या हो गया हमारा, ये ऑक्सीजन हमारा हो गया दो और चार दो छः ऑक्सीजन हो गया। इधर क्या हो गया, दो ये और चार दो छः, ये छः ऑक्सीजन इधर हो गया और चार और, और ये दो से गुणा हो गया, ये चार इधर और दो ये छः ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या भी छः हो गई, यानी ऑक्सीजन भी सही हो गया। अब हम क्या चेक करेंगे, सल्फर की संख्या। सल्फर यहाँ एक है, यहाँ भी एक है। तो सल्फर भी सही हो गया, ऑक्सीजन भी सही हो गया, हाइड्रोजन भी सही हो गया। हाइड्रोजन की संख्या दो ये और दो ये चार और ये चार इधर। तो इस तरह से हम फिर एक बार दोबारा चेक करते हैं। सोडियम दो ये दो इधर हो गया, सल्फर एक यहाँ एक यहाँ, दो इधर साइड में एक, इधर एक साइड, ये भी बराबर है। हाइ हाइड्रोजन चेक करेंगे, हाइड्रोजन दो दो चार इधर और चार इधर। ऑक्सीजन चेक करेंगे, ऑक्सीजन दो ये चार दो छः इधर हो गया और दो चार ये और दो ये छः इधर उधर इधर हो गया। इसलिए ये समीकरण क्या हमारा संतुलित हो गया। इस तरह से हमारा समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी और डी करने जा रहे हैं। सबसे पहले समीकरण सी को संतुलित करेंगे, उसके बाद समीकरण डी को संतुलित करेंगे। समीकरण सी क्या कह रहा है, सोडियम क्लोराइड यानी नमक प्लस सिल्वर नाइट्रेट यानी चांदी का नाइट्रेट आपस में क्रिया करके सिल्वर क्लोराइड चांदी का क्लोराइड बनाता है और सोडियम नाइट्रेट बनाता है। तो इस समीकरण को सबसे पहले हम संतुलित करेंगे। तो देखने में क्या लग रहा है, ये समीकरण बहुत ही सीधा लग रहा है। द्विक विस्थापन, सोडियम क्या कर रहा है, नाइट्रेट के साथ जुड़ जा रहा है और नाइट्रेट क्या है, क्लोरीन के साथ जुड़ जा रहा है। और सबकी संयोजकता क्या है, इसमें सोडियम की भी संयोजकता एक है, क्लोरीन की भी एक है, मैं सिल्वर की भी एक है, एजी की एक है, नाइट्रेट की भी एक है। यहाँ सब जगह सबकी संयोजकता क्या है, एक है। यानी सभी तरफ लेफ्ट साइड में और राइट साइड में तत्वों के परमाणुओं की संख्या क्या है, समान। सोडियम यहाँ एक है, यहाँ एक है, सिल्वर यहाँ एक है, सिल्वर यहाँ एक है, क्लोरीन यहाँ एक है, क्लोरीन यहाँ एक है, नाइट्रोजन यहाँ एक है और ऑक्सीजन तीन है तो ऑक्सीजन तीन है। तो ये समीकरण पहले से ही संतुलित है, इसको हमको संतुलित नहीं करना है, पहले से संतुलित है। ये समीकरण क्या है, पहले पहले से ही संतुलित है, पहले से ही संतुलित है, संतुलित संतुलित है, ये पहले से संतुलित है, हमको संतुलित नहीं करना। अब हम दूसरा करेंगे। दूसरा हमारा barium chloride, barium chloride plus sulphuric अम्ल। सल्फ्यूरिक अम्ल का मतलब होता है तेजाब, जो बैटरी में होता है, इन्वर्टर की बैटरी में जो तेजाब होता है वही सल्फ्यूरिक अम्ल। बेरियम क्लोराइड प्लस सल्फ्यूरिक अम्ल आपस में क्रिया करके बेरियम सल्फेट और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाता है। तो इसमें भी वही क्रिया है, जिस तरह से ये बेरियम सल्फेट के साथ जुड़ जा रहा है, हाइड्रोजन किसके साथ जुड़ जा रहा है, क्लोरीन के साथ जुड़ रहा है। लेकिन इसमें क्या है, इसमें सबकी संयोजकता, बेरियम की संयोजकता दो है और क्या है, सल्फेट की दो है, हाइड्रोजन की एक है, क्लोरीन की एक है। इसमें सबकी संयोजकता समान नहीं है और दोनों तरफ परमाणु की संख्या भी समान नहीं है, इसलिए इस समीकरण को हमको क्या करना पड़ेगा, संतुलित करना पड़ेगा। तो संतुलित करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ देखें क्लोरीन दो है, यहाँ सी एल एक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, क्लोरीन को हम बैलेंस करने का प्रयास करेंगे। यहाँ दो कर देंगे, क्लोरीन की संख्या दो कर देंगे, यहाँ भी दो क्लोरीन हो गया, यहाँ भी दो क्लोरीन हो गया, तो हमारा क्लोरीन बैलेंस हो गया। बेरियम क्या है? एक है, यहाँ भी एक है। हाइड्रोजन कितना है? यहाँ दो है, तो यहाँ भी दो हो गया, हमने दो से गुणा किया। सल्फर क्या है? यहाँ भी एक है। ऑक्सीजन चार यहाँ है तो चार यहाँ है। तो इस तरह से हमने देखा कि यह समीकरण अब संतुलित हो गया। एक बार हम दोबारा भी चेक कर सकते हैं। बेरियम एक, यहाँ भी एक, क्लोरीन दो यहाँ भी, दो यहाँ भी क्लोरीन, दो इधर से इधर, उसके बाद हाइड्रोजन दो इधर, दो इधर, सल्फर एक, सल्फर एक, ऑक्सीजन चार, ऑक्सीजन चार। तो इस तरह से समीकरण हमारा संतुलित हो गया है।